Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में जो है हम डिस्कस करने वाले हैं relative reactivities of halogens in the halogenation of alkanes के बारे में। मतलब हेलोजिनेशन अगर हमें कराना है Alkanes का और हमें डिफरेंट यहाँ पे हैलोजेंस दिए गए हैं, जैसे फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया और आयोडीन हो गया। ये चारों अगर आपको हैलोजन से प्रेजेंट हो एक रिएक्शन में तो आपके मन में कहीं ना कहीं एक बात जरूर आएगी कि इन चारों हैलोजेंस में से जो है कौन सा हैलोजन जो है सबसे ज़्यादा फास्ट रिएक्शन जो है हमें देगा। तो उसी के बारे में जो है इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि कौन सा हैलोजन जो है सबसे ज़्यादा फास्ट रिएक्शन देगा एंड उसके पीछे के जो है रीज़न को भी हम समझेंगे कि आखिर ये हैलोजन जो है इतना फास्ट रिएक्शन क्यों देगा। तो इसे समझने के लिए जो है लास्ट के वीडियो में मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताया था, जिसमें मैंने आपको mechanism of halogenation of alkanes के बारे में बताया था। उसमें मैंने एक स्टेप में आपको बताया था कि जो मेथेन होता है सी एच फोर, वो एक रेडिकल हैलोजन रेडिकल जैसे क्लोरीन रेडिकल के मेरे के बारे में मैंने आपको बताया था। यहाँ पे हम एक्स ले लिए जो कि क्लोरीन यहाँ पे हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है। तो ये जो रेडिकल बेसिकली फर्स्ट स्टेप में हमारा फॉर्म किया था वो रेडिकल बेसिकली सी एच फोर के साथ में रिएक्शन करके जो है सी एच थ्री रेडिकल का जो है फॉर्मेशन कर रहा है। मतलब ये बेसिकली आपका सी एच थ्री जो है एक यहाँ पे सी एच बॉन्ड का जो है क्या हो रहा है, ब्रेकेज हो रहा है। और ये जो आपका कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड का जो ब्रेकिंग होता है, इससे जो तोड़ना होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और ये जो बॉन्ड आपका ब्रेक करता है, इस बॉन्ड के ब्रेक होने का जो स्टेप होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, आर डी एस स्टेप, मतलब रेट डिटरमाइनिंग स्टेप इसे हम कहते हैं। मतलब ये जो रिएक्शन आपका प्रोसीड कर रहा है इसमें जो सी एच फोर में जो आपका एक कार्बन और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड ब्रेक करके सी एच थ्री रेडिकल का जो फॉर्मेशन हो रहा है उसे ही जो है हम यहाँ पे रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कहेंगे। तो यहाँ पे जो है एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हमें समझने को मिलता है एक्टिवेशन एनर्जी के थ्रू कि जिस हैलोजन का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, चाहे एक्स आपका क्लोरीन हो जाए, ब्रोमीन हो जाए, फ्लोरीन हो जाए या फिर जो है आयोडीन हो जाए, जिस हैलोजन के थ्रू जो है ये एक्टिवेशन एनर्जी जितना ज़्यादा हाई होगा रिएक्शन उतना ही कम होगा, मतलब स्लो होगा। अब इसे समझने के लिए जो है आपको एक यहाँ पे एनर्जी प्रोफाइल में आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखना कि मैंने जो है एक्स की जगह में एक फ्लोरीन रेडिकल को जो है यहाँ पे पुट किया हुआ है। अब ये फ्लोरीन रेडिकल जो है सी एच फोर के साथ में क्या कर रहा है, रिएक्शन कर रहा है। जैसे सी एच फोर के साथ में रिएक्शन कर रहा है, ये एक एक्टिवेशन एनर्जी के थ्रू जाकर के जो है ये आपका सी एच थ्री रेडिकल का जो है बेसिकली यहाँ पे फॉर्मेशन कर रहा है। उसके साथ साथ में जो है एच एफ का भी जो है ये फॉर्मेशन कर रहा है। लेकिन, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या है, वो ये चीज़ है कि ये फ्लोरीन जो है सी एच फोर का जो है एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड को जो है ये ब्रेक करवा रहा है। और ये जो आपका स्टार्टिंग का जो एनर्जी है और जो हायर एनर्जी है, इन दोनों के बीच का जो एनर्जी होता है इसे ही जो है हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। ठीक है, मतलब रिएक्शन को अगर प्रोसीड करना है, सी एच थ्री रेडिकल बनाना है, तो इस एनर्जी बैरियर को जो है प्रोसीड करके जो है इसे सी एच थ्री रेडिकल जो है बनाना पड़ेगा।
और ये एनर्जी जितना ज़्यादा हाई होगा वो रिएक्शन उतना ही ज़्यादा जो है स्लो होते जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया फ्लोरीन के लिए आपका एनर्जी लेवल ये है, तो जैसे मान लेते हैं कि अगला क्लोरीन के लिए क्या होगा, जस्ट अभी मैं आपको डेटा शो करूंगा। जैसे एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि उसका एनर्जी जो है यहाँ से हाई हो गया, तो अब इन दोनों में अगर आप कंपेयर करोगे फ्लोरीन एंड क्लोरीन में, तो एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान देना कि जो आपका फ्लोरीन के लिए जो एनर्जी है ये वाला ये कम है, वेर एज जो आपका क्लोरीन के लिए ये एनर्जी जो है वो आपका ज़्यादा हो जाएगा। मतलब रिएक्शन को जो है ज़्यादा यहाँ पे मेहनत करनी पड़ेगी इस रिएक्शन के थ्रू जो है प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करने के लिए। और जितना ज़्यादा ये जो एनर्जी होगा, जिसके बारे में मैंने बोला ये एक्टिवेशन एनर्जी, रिएक्शन जो है उतना ही ज़्यादा आपका स्लो हो जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं आपको कुछ डेटा शो करूँगा, उसके बाद में जो है मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। जैसे देखो यहाँ ध्यान दो, यहाँ पे क्या दिया गया है कि जो सी एच थ्री और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड ब्रेक करने का जो एनर्जी होता है वो 435 किलो जूल होता है। तो हर एक में जो है 435 जो है यहाँ पे किलो जूल यहाँ पे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन के लिए शो किया गया है। अब यहाँ पे इस बॉन्ड को ब्रेक करना है चारों ही केसेस के लिए, और चार डिफरेंट यहाँ पे आपको रेडिकल जो है प्रोवाइडेड है। जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन रेडिकल आपको यहाँ पे प्रोवाइडेड है। अब अगले स्टेप में होगा क्या कि जब हमारा रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो हमारा यहाँ पे जो है पहला तो एच एफ का फॉर्मेशन होगा, और ये हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट करके यहाँ पे एच सी एल, देन यहाँ पे एच बी आर और यहाँ पे एच आई का जो है फॉर्मेशन होगा। ठीक है, यहाँ पे अगर आप एक चीज़ नोट करोगे तो इसमें जो है आपका इसका जो एच एफ का एनर्जी है वो 569 किलो जूल है, एच सी एल का जो एनर्जी है वो 431 किलो जूल है, एच बी आर का बॉन्ड एनर्जी जो है बेसिकली 368 है, और एच आई का जो है बॉन्ड एनर्जी 297, मतलब सबसे वीक बॉन्ड जो है आपका यहाँ पे एच आई का फॉर्म किया है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात वो क्या है कि सब में जो है यहाँ पे मिथाइल रेडिकल का जो है फॉर्मेशन हो गया है, और साथ ही साथ में जो है सबका जो डेल्टा एच यहाँ पे फॉर्म किया है जो कि नेगेटिव मतलब एक्सोथर्मिक यहाँ पे आपका हो रहा है फ्लोरीन के लिए, और बाकी के लिए जो है यहाँ पे डेल्टा एच जो है पॉजिटिव में आ रहा है। ठीक है, अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है, इन सारे के लिए जो है एक्टिवेशन एनर्जी जो है मेंशन है, जिसके लिए जो है फ्लोरीन के लिए एक्टिवेशन एनर्जी आपका यहाँ पे दिया गया है कितना, 5 किलो जूल, क्लोरीन के लिए 17 किलो जूल और ब्रोमीन के लिए यहाँ पे 78 एंड आयोडीन के लिए जो है 138 किलो जूल जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है। चार यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी मेंशन किया गया है। अब आप एक चीज़ बताओ कि सबसे ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी किसके लिए हो रहा है, तो बेसिकली आयोडीन के लिए हो रहा है, देन ब्रोमीन के लिए हो रहा है, देन क्लोरीन के लिए हो रहा है और देन फ्लोरीन के लिए हो रहा है। मतलब चार अलग अलग यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी है जिसमें आयोडीन का सबसे ज़्यादा है, then bromine, then chlorine, then fluorine. तो इससे हम ये कह सकते हैं कि जिसका एक्टिवेशन एनर्जी मैंने बोला ज़्यादा होगा वो उतना रिएक्शन स्लो होगा। तो आयोडीन का रिएक्शन सबसे स्लो होगा, ठीक है, ये मैं स्लोनेस का लिख रहा हूँ, मतलब फ्लोरीन का रिएक्शन रेट सबसे ज़्यादा होगा, देन क्लोरीन का होगा, देन ब्रोमीन का होगा, देन आयोडीन का होगा। ठीक है, ये चीज़ तो मैंने बताया अभी। और क्यों होगा उसके पीछे का रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ कि एक्टिवेशन एनर्जी जो होता है फ्लोरीन के लिए कम होता है, देन क्लोरीन का होता है, देन ब्रोमीन का एंड आयोडीन का सबसे ज़्यादा जो है एक्टिवेशन एनर्जी होता है। इसे समझने के लिए जो हम यहाँ पे एनर्जी प्रोफाइल यहाँ पे देखेंगे, जिसमें जो है सबसे पहले फ्लोरीन के लिए दिया गया है कि एक एनर्जी बैरियर को तोड़ के जो है ये आपका प्रोडक्ट का जो है बेसिकली फॉर्मेशन कर रहा है। और पहले वाले केस के लिए जो एक्टिवेशन जी यहाँ पे मेंशन है वो फाइव किलोजूल पर मोल है। फिर क्लोरीन वाले केस में देखोगे तो क्लोरीन वाले केस में जो है ये एक्टिवेशन एनर्जी जो है सेवनटीन किलोजूल पर मोल है, मतलब ये एनर्जी जो है ये ज़्यादा है यहाँ पे फ्लोरीन वाले से, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे अगला दो यहाँ पे देखोगे ब्रोमीन एंड आयोडीन के लिए, तो वो यहाँ पे मेंशन है कि रिएक्टेंट का एनर्जी कम हो गया और प्रोडक्ट का एनर्जी ज़्यादा हो गया। देन यहाँ पे भी रिएक्टेंट का एनर्जी कम हो गया और प्रोडक्ट का एनर्जी जो है ज़्यादा हो गया, मतलब कहीं ना कहीं जो है ये एनर्जी ज़्यादा होने से जो है जो प्रोडक्ट फॉर्म कर रहा है वो कहीं ना कहीं आपका अनस्टेबल प्रोडक्ट जो है बेसिकली यहाँ पे फॉर्म कर रहा होगा। और इसके लिए जो एक्टिवेशन एनर्जी है आपका 78 यहाँ पे किलो जूल है और यहाँ पे 138 किलो जूल है, मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे एनर्जी चाहिए इस रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए, इन दोनों रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए। और ये ज़्यादा एनर्जी चाहिए इसीलिए ये रिएक्शन जो है बहुत ज़्यादा स्लो हो जाते हैं और बेसिकली प्रोडक्ट जो है रिएक्शन फॉर्म करने के लिए जो है हमें ज़्यादा एनर्जी देने की रिक्वायरमेंट होती है। और जैसे मैंने आपको डेल्टा एच मेंशन किया था 138, वो बेसिकली रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच का जो एनर्जी गैप है उसे यहाँ पे बेसिकली मेंशन किया गया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऊपर वाले के लिए भी बता दूं मैं आपको, जो डेल्टा एच यहाँ पे है इसके और इसके बीच का एनर्जी गैप माइनस वन थर्टी फोर और यहाँ पे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में जो है delta H is equal to four kilo joule, ठीक है। अब देखो एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बता दूं कि इससे ये पता चल गया कि decreasing order of activation energy का ऑर्डर क्या था, तो यहाँ पे था iodine then bromine then chlorine then fluorine का, ठीक है। आ, आपको जस्ट मैंने बताया seventy eight, sorry one thirty, one thirty eight, then आपका सेवेंटी एट, उसके बाद में आपका दो एनर्जी गैप और था, वो कितना था यहाँ पे देखोगे तो सेवनटीन था एंड फाइव था यहाँ पे, ठीक है। अब इससे हमें ये पता चलता है कि हेलोजिनेशन शुड भी क्या ऑर्डर होना चाहिए, तो फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा, देन क्लोरीन का, देन ब्रोमीन का, देन आपका आयोडीन का जो है बेसिकली ये आपका ऑर्डर फॉर्म करेगा। तो कभी भी जब आप हेलोजिनेशन कराने जाओ तो आप हमेशा याद रखना फ्लोरिनेशन सबसे ज़्यादा होता है, देन क्लोरिनेशन होता है, देन ब्रोमिनेशन होता है, देन आपका यहाँ पे आयोडीनेशन होता है। ये बेसिकली आपके आयोडीनेशन या फिर जो है हेलोजिनेशन के जो है आपके ये ऑर्डर रहने वाले हैं। तो कभी भी कल को अगर आपसे कोई पूछे कि क्यों होता है, उसके पीछे का रीज़न सिंपली कहना कि एक्टिवेशन एनर्जी के इसके पीछे का रीज़न है कि फ्लोरीन में एक्टिवेशन एनर्जी बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन क्लोरीन में उससे ज़्यादा होती है, देन ब्रोमीन में उससे भी ज़्यादा होती है और आयोडीन में और भी ज़्यादा होती है। और सबका डेटा जो है आप उसे बता सकते हो और रिएक्शन को जो है एक्सप्लेन कर सकते हो कि क्यों फास्ट जा रहा है। तो इतना डेटा मैं आप सभी के साथ में शेयर करना चाहता था। अगले वीडियो में जो है अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक्स।